लेकिन कच्चा तेल सर यहाँ तो क्लियर कट सिग्नल्स मतलब एक हमारी इकोनॉमी के हिसाब से देखें तब तो अच्छे ही हैं। प्रेशर में है कच्चा तेल सतहत्तर पे आ गया है एक साल का निचला लेवल।
देखिए, इस बार जो कच्चा तेल गिर रहा है, जिसमें आप भी ऐड कर सकती हैं, आप जानती हैं कच्चे तेल को इतना क्लोजली ट्रैक करती हैं, गिरने की वजह मांग में कमी, रेसेशन का खतरा, यानी कि फंडामेंटल कारण है।
हाँ बिल्कुल।
क्या होता है, दो वजह से कच्चे तेल में मूवमेंट आता है। एक तो ये फंडामेंटल कारण हो गए, दूसरे प्रोडक्शन घटाने बढ़ाने के, और तीसरा कारण होता है कहीं युद्ध उद्ध वाली कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन, पेंडेमिक वाली ये हो जाती है।
सही बात है।
तो युद्ध वाली सिचुएशन हो, पेंडेमिक वाली सिचुएशन हो, ये टेम्परेरी है। ओपेक के ऊपर नीचे करने का, प्रोडक्शन करने का, ये थोड़ा सा मीडियम टर्म है। लॉन्ग टर्म यानी कि ज़्यादा तीन चार छः महीने का व्यू अगर आप लेकर चलें कच्चे तेल पर, तो फिर आपके लिए फंडामेंटल रीजंस इंपॉर्टेंट होते हैं। तो पहली बार कच्चे तेल में जो लगातार गिरावट बन रही है वो फंडामेंटल रीजन से बन रही है।
सही बात है।
अब इसमें दो चीजें, एक खुश होने वाली है, एक दुखी होने वाली। खुश होने वाली बात हमारे लिए कि हम रोज कच्चे तेल का बिल भरते हैं और जितना हमारे लिए कच्चा तेल नीचे आए हमें बड़ी अच्छी बात है।
बिल्कुल। हम्म। राहत है।
दुखी होने वाली बात है America के लिए, ग्लोबल मार्केट्स के, ग्लोबल इकोनॉमीज के लिए कि मंदी का खतरा, रेसेशन का खतरा, डिमांड कम, इसलिए कच्चा तेल नीचे घट रहा है।
सही बात।
तो उनके दुख के साथ हमें दुख दुखी होना चाहिए? जी नहीं, हम नहीं होंगे दुखी, क्योंकि हमारे लिए तो ज्यादा इंपॉर्टेंट यार, हमारे यहाँ ना डिमांड का उतना बड़ा खतरा है।
और सेलर्स को भी दिक्कत। हाँ।
मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ग्लोबल डिमांड कम होगी तो हमारी एक्सपोर्ट करने वाली कंपनियां भी उतना ही करेगी, ये करेगी, थोड़ा इंपैक्ट आएगा, लेकिन ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी के लिहाज से देखें तो ग्लोबली डिमांड कम होने की, रेसेशन के खतरे की वजह से जो कच्चा तेल सस्टेनेबल तरीके से, लगातार तरीके से और फंडामेंटल रीजन से जो घट रहा है वो हमारे लिए ठीक है। सो I think आज के लिए सबसे बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर अगर मेरे लिए कोई है तो ये कच्चा तेल है। सतहत्तर डॉलर देखकर बहुत खुशी होती है दिल में, और उसमें भी अगर आप ये देखें, और खास तौर से तब मुझे और अच्छा इसलिए भी लग रहा है कि गवर्नर साहब सौ डॉलर का अनुमान लेकर चल रहे हैं, तो गवर्नर साहब भी खुश होंगे कि चलिए मैं कह कम रहा हूं, डिलीवर ज्यादा करूंगा।
बोलती इनफैक्ट मैंने इंडियन क्रूड बास्केट का जो सरकारी आंकड़ा ही देखा था कल सर, बहुत समय बाद साढ़े अठहत्तर पे आ गया है।
जी हाँ करेक्ट।
It's quite down.
तो मतलब अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर हो चुकी है। सो ओवरऑल हमारे लिए कच्चा तेल का गिरना और ये सस्टेन, अब नेहा इसमें क्या है, दो चीजें। पहली चीज, जब आप तेजी से करते हैं, अब आप ये सोचते हैं अब ऊपर कितना जा सकते हैं, तो अब अठासी नब्बे के ऊपर की अपसाइड की बात ही खत्म।
Hmm
वर्स्ट केस सिनेरियो में आप इसके ऊपर अभी जाने की बात ही नहीं करेंगे, करेक्ट। हो सकता है अब यहां से ज्यादा ना घटे, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता।
hmm
अगर हम पचहत्तर अस्सी की रेंज में भी टिके रहें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पचपन साठ में रूस से मिल जाएगा, मिल रहा है, मिल ही रहा है, और कम हो जाए तो और बढ़िया।
एग्जैक्टली मिल ही रहा है।
So I think we are safe, we are comfortable, और ये एक फैक्टर है जो ओवरऑल इकोनॉमी को सपोर्ट देने का काम करेगा। देखिए, हमें दो तरह का सपोर्ट चाहिए बाजार में, एक इकोनॉमी का सपोर्ट और एक मार्केट का सपोर्ट।
हम्म।
कैसे?
सही बात,
इकोनॉमी का सपोर्ट हमारे कच्चे तेल से आ जाता है और ये कच्चे तेल का नीचे होने ही हमारे लिए महंगाई कम कर देगा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इन्फ्लेशन दोनों कम कर देगा, ठीक है।
हर तरीके से, हाँ।
दूसरा सपोर्ट क्या चाहिए? पैसे का, लोकल इन्वेस्टर्स का। वो अगर दोनों चीज आपके हाथ में हो फिर क्या चाहिए?